2014 में बहुत हुई महंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मोदी जी ने क्या कहा था बायो बेना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम धो डालो हम कहां से दोएंगे जब 400 रुपया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग मुझते हैं वो मंत्री जी कहा है आये तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस का दिल्ली एक एजुकेटेट बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट लोग में हिकता है मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे खार परिवार का पोशन नहीं कर सकता हूँ हमकर तो ये है कि लोग बहुत परिशान है ये हूँ तीस रुपया पाच पैसा था आपने 28.01 परसnd कर दिया इतमे बोधी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ रहा है दूप मरो दूप मरो दिल्ली वालो दूप मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ता है भायो बहना ये महंगाई को रोक नहीं सकते प्रीप देने की बज़ाए प्येस्टी और बढ़ा दिया बोधी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगे आज रूपिय की किम्वत चली गई है कि हमारे पर चाहे कितनी भी दिक्कत आए देश की जनता की दिक्कत की चर्चा हम हाउस में करेंगे और इसे हम यहां आए मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि सच को परिशान करने या जैल में डालने से ना रावन का शासन सलामत रहा था ना कंश का रहा था ना अंग्रेज का रहा था आपका कहां से रहेगा में महदें, मैं महदें, मैं महदें, मैं महदें, मैं महदें, मैं महदें, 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 मह नादिया दुखदाई, मैं महदई, मैं किसी हवा बाजी में विश्वास नहीं करता हूँ, ना फैंकू बाजी में विश्वास करता हूँ, मैं आपको सोर्स बताऊंगा, माननी महदई, मिनिस्ट्री ऑफ कंजूमर अफैर्स, इनका एक डिपार्टमेंट है प्राइज मॉनिटरिंग, प्राइज मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट जो आपका मिनिस्ट्री ऑफ कंजूमर्स डिपार्टमेंट का हिस्सा है, उसके आकड़े आपको देना चाहता हूँ, अभी 22 almost double हो गया 7.79 परसंट ये हालत है इस देश की इसी मिनिस्ट्री आप कंजूमर अफेर्स के मॉनिटरिंग डिविजन ने अपने आकड़ों में कहा है कि राइस हमारे वक्त में 1st May 2014 26 रुपिया 17 परसे प्राइस थी वो 14 फरस्ट में को और 22 फरस्ट में को 35 रुपिया 85 परसंट बढ़ा दिया आपने यहू 20 रुपिया 5 परसंट था आपने 28.01 परसंट कर दिया माने 37 परसंट बढ़ा दिया आप यह सारी चीजों पर आपने बड़ा लंबा लिस्ट है मैं इसी इसी आदार पर जाके आप देखेंगे तो पता चलेगा मोदी जी कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कोईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पोटेटो टॉप और यह आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने यह हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महँगाई की मार अब लोग कहते हैं बस करमोदी सरकार में आपको यह कहता हूँ आपके जरीے मोदै वित मंत्री जी मैं उसकी बहुत इजद करता हूँ बहुत शालीन है और मैं जिस युनिवर्सिटी की बहुत इजद करता हूँ जवारलाल नहरू युनिवर्सिटी जहांसे बहुत अच्छे छे लोग निकले उस जेनियू की वो पासाउट है वही से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हु कहते हैं देश द्रहिवों का अड़ा गुंडों का अड़ा मैं उस जेनियू का बहुत समर्तित हूँ मैं वितमंत्री जी से गुजारिश करता हूँ कि आप आप तो सम्वेधनशिल है आप जड़ा गुजरात के उस अख़बार को चार दिन पहले के उठा के देख लेना एक एजुकेटेड बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट नोट में लिखता है कि मैं मर रहा हूँ मैं पढ़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे घर परिवार का पोश्ण नहीं कर सकता हूँ मैं आतम हत्या कर रह जी की बुमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गवा देते हैं मैं विशे इसी के जुड़ाय में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गए उनकी आँखे गई किड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है महंगाई इतनी है कि मैं डबल सिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जरिये वित मंत्री जी से गुजारिश करूँगा कि प्रदान मंत्री जी तो अब गए वो वहार उजित नहीं गए थे उन गरीब के आँसू पहुचने नहीं गए वित मंत्री जी आप पदारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आँसू देखके फिर आप सिकार करना कि महंगाई है कि नहीं और हम दोनों जाएं और वो परिवार कहे कि महंगाई नहीं है मैं आपसे और इस हाउस से भी माफी मांगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था वो मैं विड्रो करता हूँ और मापी मांगता हूँ हकिकत तो ये है कि लोग बहुत परिशान है हमारी बात ओपोजिशन की बात लोग तंत्रम में सरकार को सुनना चाहिए और लोग तंत्रम में ओपोजिशन की बात मानना भी चाहिए पर आज का दोर ऐसा नहीं है इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंए जब आज के प्रधान منत्री जी के आफ बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंदर बेज ने कह दिया भगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वो वहां के गुजरात के मुख्यमंतरी थी मैं विरूदी दल का नेता थू उस वक्की वीडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पे लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था मेंगाई को देखके मुझे कहना पड़ रहा है दूब मरो दूब मरो दिल्ली वालो दूब मरो मेंगाई को देखके मुझे कहना पड़ता है भायो बहना कि ये मेंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंदर भाई मोदी जी का वीडियो सोशिल मीडिया पे है महिंगाई से परेशान लोग महिंगाई के परेशान लोग उमीद करके बैठेते कि पारलामेन शुरू हो रही है हमें कुछ रिलीफ मिलेगी हमें कुछ राहत मिलेगी रहत नहीं दी आपने GST का और मार मार दिया रिलिफ देने की बज़ाए GST और बढ़ा दिया और किन चीजों पर बढ़ाया आपने जो सामान्य नागरी खाता है आम नागरी कॉर्ड, लसी, बटर मिल, पनी, राइ, स्वेट, मुरी, जेगरी, नेचरल हनी एक हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है? एक गरीब रुपता है उस होटेल का एक हजार के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहाँ तक कि आपने समशान को भी नहीं छोड़ा समशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है? मौदय मैं यह कहना चाहता हूँ अभी माननी सदर्शे प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप ओइल बॉंड लाएं मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आखड़े देखिए पेट्रोलियम एनालिसी सेल के आकड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉंड में कितने भर है आपने? सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिया आपने टैक्स कलेक्ट किया कि इस नाम से आप बॉंड की दुहाई दे रहे हो जिसे टाई करता है साओधी अराम को हमारे वक्त में 2013-14 में इस साओधी अराम को के मुताबित 885.2 यूएस डॉलर पर मेट्रिक टन लपिजी का प्राइस था और उस वक्त हम देते थे बॉटल 400 से 415 में आपके वक्त में मार्च 2022 में 769 यूएस डॉलर पर मेट्रिक टन लपिजी माने सस्ता हो गया और आपने 400 से 1100 रुपया गैस का सिलिंडर कर दिया महदय मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहा है आए तो सही अब तो 1100 हो गया है गैस का सिलिंडर आए तो सही हो मैं महदय ये कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब थी उसके आखरी तिन साल का एवरेज जावडेकर जी आप देखिए उस तिन साल का एवरेज कच्चा कुरूड था 108.46 यूएस डॉलर पर बैरल और हम कितने में देते थे कभी 100 रुपया नहीं पहुंच नहीं दिया और आपकी सरकार का लास्ट तीन साल का एवरेज देखो कच्चा कुरूड हुआ 60.6 यूएस डॉलर पर बैरल माने आधा हो गया पर आपने 100 के पार कर दिया आप ये एक सेकंड दे जी एक निए आधा मिली आधा मिली आधा मिली आपसे यही कहता हूँ कि पदान मंत्री जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और जब मनमौन सी जी ने कहा कि आप स्टेट वाले थोड़ा वैट कम कीजिए तो मुधी जी ने क्या कहा था भाईो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम धोर दालो हम कहां से दोएंगे कम करना है तो तुम तुम्हारा एकसाइज करो करो तुम्हारे पाप से पेट्रोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मोदी जी ने खुद कहा था वीडियो है मेरे पास मेरे खिलाफ प्रिविलेज करना मैं वीडियो दिखा दुआ कि एक पैसा कम नहीं किया था वैट का आज आप महराज की दुआई देते हो एक आखरी बात करके खतम करता हूँ जब प्रधान मंत्री जी मनमौन सी जी थे महिंगाई के लिए डॉलर की किम्मत और रुपिये को साथ गिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रधान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रधान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्होंने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगे आज रुपिय की किम्बत चली गई है ये हकीकत है वो कहते थे रुपिया गिरता है तो समझ लो प्रधान मंत्री गिर रहा है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रुपिया गिरता है तो समझ लो डेली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आज कहता हूँ कि आपने तो रेकॉर्ड ब्रेक कर दिया आओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में वो दिखाए तो सही इनी लबजों के साथ आप इजाज़त दे तो दो लाइने जो सिर्फ मैंने दी है ये इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे देश वासी पे करो महरबानी सारा देश तुम से परेशान कुछ तो कृपा करो सरकार आई है जब से भाज़पाई कठीन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देश वासी की जवानी संदर बाट श्री डेरेक उब्राएन